आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है समतल आर सदिश dot two i cap plus तीन j cap plus four k cap बराबर पांच द्वारा गोला आर सदिश का मापांक बराबर तीन के वृत्तीय परिच्छेद की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो आइए इस सवाल को हल करते हैं। तो यहाँ पर समतल और गोला हमारे पास प्रतिच्छेद करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर जो प्रतिच्छेद करेंगे वहां पर क्या बनेगा, एक वृत्त बनेगा, क्योंकि ये गोला है हमारे पास तो एक वृत्त बनेगा। मान लो यहाँ पर हमारे पास इस बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक वृत्त बनेगा जो इस प्रकार होगा, कुछ इस प्रकार का हमारे पास एक वृत्त बनेगा। ये हमारे पास क्या है, एक वृत्ताकार आकृति है जहां पर समतल और गोला प्रतिच्छेद करेगा। तो ये मान लो इस वृत्ताकार आकृति का केंद्र है, तो हमें क्या बोला है कि इस गोले की, इस वृत्तीय परिच्छेद की त्रिज्या, तो इस गोले की त्रिज्या हमारे पास क्या हो जाएगी, अगर मैं इस बिंदु को, जो गोले का केंद्र है हमारे पास, जो वृत्ताकार आकृति बन रही है उसका जो केंद्र है, वृत्तीय परिच्छेद परिच्छेद है उसका जो केंद्र है उसको अगर मैं इस बिंदु से मिला दूंगा तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, इसकी त्रिज्या आ जाएगी। तो इसकी त्रिज्या हमें ज्ञात करनी है। तो मान लो इसकी जो त्रिज्या है उसको मैं बोल देता हूं स्मॉल are, ये हमारे पास क्या है स्मॉल are, तो इसका मान निकालना है। तो मान लो यहां पर ये हमारे पास क्या है, गोले का केंद्र। अगर ये गोले का केंद्र है तो इस केंद्र को अगर मैं इस बिंदु से मिलाता हूं, इस केंद्र को अगर मैं इस बिंदु से मिलाता हूं तो यहां पर ये हमारे पास क्या आ जाएगी, गोले की त्रिज्या। ये मान लो हमारे पास गोले का केंद्र है तो इस केंद्र को इस बिंदु से मिलाता हूं तो ये हमारे पास क्या हो जाएगी, गोले की त्रिज्या। मान लो गोले की त्रिज्या हमारे पास कैपिटल आर है और ये दूरी हमारे पास क्या हो जाएगी, अगर गोले से मैं इस केंद्र को मिलाऊंगा, गोले के केंद्र से वृत्तीय परिच्छेद के केंद्र को मिलाऊंगा तो ये आ जाएगी हमारे पास ये दूरी, मतलब ये हमारे पास क्या है, गोले से केंद्र से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई, तो ये लंबाई आ जाएगी। तो ये हमारे पास क्या बनेगा, एक समकोण त्रिभुज बनेगा। ये मान लो हमारे पास गोले का केंद्र है, वृत्तीय परिच्छेद के केंद्र को मान लेता हूं ए और इस बिंदु को मैं मान लेता हूं बी, तो ओ ए बी हमारे पास क्या है, एक समकोण त्रिभुज। तो पाइथागोरस प्रमेय लगा के मैं आर का मान निकाल सकता हूं। तो सबसे पहले गोले का समीकरण क्या दे रखा है, तो मानक रूप में गोले का समीकरण होता है जिसका केंद्र हमारे पास ए सदिश है और त्रिज्या है हमारे पास आर, या यहां पर हमने क्या माना है कैपिटल आर, तो त्रिज्या है हमारे पास कैपिटल आर। उस गोले का हमारे पास मानक रूप में समीकरण होता है हमारे पास मापांक आर सदिश माइनस ए सदिश का होल स्क्वायर बराबर आर का स्क्वायर। तो यहां पर अगर मैं स्क्वायर हटाऊंगा तो क्या आ जाएगा आर। अब यहां पर हमारे पास केवल आर सदिश है, मतलब गोले का केंद्र हमारे पास क्या है जीरो, मूल बिंदु है, मतलब यहां पर ओ बिंदु जो गोले का केंद्र है वो तो हमारे पास क्या हो जाएगा जीरो सदिश, जीरो जीरो और जीरो। तो यहां से हमारे पास क्या आ जाएगा, गोले का समीकरण क्या है हमारे पास आर सदिश के मापांक का स्क्वायर बराबर तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ। तो यहां से गोले की त्रिज्या आर का मान तो हमारे पास कितना आ जाएगा तीन। अब दूसरा हम क्या निकालेंगे, मूल बिंदु ओ से, मतलब गोले के केंद्र से समतल पर डाले गए लंब की लंबाई। तो सबसे पहले समतल के समीकरण को कार्तीय रूप में चेंज करूंगा, तो कार्तीय रूप में चेंज करने के लिए आर सदिश की जगह क्या लिखूंगा, x i cap plus y j cap और प्लस का जेड के कैप। अब इसका डॉट प्रोडक्ट इस, इसके साथ करूंगा तो डॉट प्रोडक्ट में हम क्या करते हैं, आई कैप के गुणांकों का गुणा करते हैं, तो दो इंटू एक्स कितना हो जाएगा दो एक्स प्लस जे कैप के गुणांक तीन इंटू वाई तीन वाई और प्लस के कैप के गुणांक तो चार इंटू जेड कितना हो जाएगा चार जेड बराबर पांच। ये हमारे पास क्या आ जाएगा समतल का समीकरण। अब मानक रूप में समतल का समीकरण होता है हमारे पास A x plus B y मानक रूप में समतल का समीकरण होता है a x plus b y plus c z plus d बराबर ज़ीरो। इस समतल पर किसी बिंदु x1, y1 और z1 से डाले गए लंब की लंबाई कैपिटल डी होता है हमारे पास मापांक a x one plus b y one plus c z one plus d, इसका मापांक और बटे में आ जाता है हमारे पास रूट एक्स के गुणांक का स्क्वायर, तो एक्स का गुणांक ए तो ए का स्क्वायर प्लस वाई का गुणांक बी तो बी का स्क्वायर प्लस जेड का गुणांक सी तो सी का स्क्वायर। ये क्या होती है लंब की लंबाई। तो यहाँ पर बिंदु x one y one z one तो हमारे पास क्या हो जाएगा गोले का केंद्र, तो ये हो जाएगा जीरो जीरो और जीरो। समतल का समीकरण ये है, तो लंब की लंबाई डी हमारे पास क्या आ जाएगी मापांक ए एक्स वन, तो इसमें एक्स वन की जगह जीरो रखूंगा तो जीरो, वाई वन की जगह भी जीरो और जेड वन की जगह भी जीरो और प्लस पांच इधर जाएगा तो माइनस का पांच बटा रूट में हमारे पास आ जाएगा एक्स के गुणांक का स्क्वायर तो दो का स्क्वायर चार प्लस वाई के गुणांक का स्क्वायर तो तीन का स्क्वायर नौ प्लस जेड के गुणांक का स्क्वायर तो चार का स्क्वायर हमारे पास कितना हो जाएगा सोलह, तो सोलह प्लस नौ पच्चीस और पच्चीस प्लस चार हमारे पास कितना हो जाएगा उनतीस, तो ये आ जाएगा हमारे पास डी बराबर ऊपर माइनस पांच आएगा लेकिन परिणाम है तो हमारे पास क्या हो जाएगा प्लस का पांच बटा रूट उनतीस, तो लंब की लंबाई आ जाएगी ये। अब पाइथागोरस प्रमेय लगाऊंगा तो पाइथागोरस प्रमेय हमारे पास क्या हो जाएगी कर्ण का स्क्वायर ओबी का स्क्वायर बराबर एबी का स्क्वायर प्लस ओए का स्क्वायर। त्रिभुज ओ ए बी की बात करूं तो हमारे पास कर्ण तो हो जाएगा ओ बी का स्क्वायर बराबर आधार हो जाएगा हमारे पास ए बी का स्क्वायर प्लस लंब हो जाएगा हमारे पास ओ ए का स्क्वायर, और कर्ण ओ बी है वो तो हमारे पास क्या है गोले की त्रिज्या जो कि हमारे पास कैपिटल आर है तो कैपिटल आर का स्क्वायर बराबर ए बी हमारे पास क्या है आधार जो कि वृत्तीय परिच्छेद की त्रिज्या है तो ये आ जाएगा आर का स्क्वायर प्लस ओ ए हमारे पास क्या है लंब की लंबाई तो लंब हमारे पास क्या है डी तो ये आ जाएगा डी का स्क्वायर। अब आर वृत्त की त्रिज्या सॉरी गोले की त्रिज्या हमारे पास कितनी है तीन, और यहाँ पर इसका मान हमारे पास क्या है डी स्क्वायर निकालूंगा तो पांच का स्क्वायर पच्चीस बटा रूट उनतीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा उनतीस, तो यहां से आर स्क्वायर का मान कितना आ जाएगा आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा हमारे पास कैपिटल आर का स्क्वायर तो कैपिटल आर स्क्वायर तो तीन का स्क्वायर नौ माइनस डी का स्क्वायर तो डी का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस बटा उनतीस, तो यहां से आर स्क्वायर का मान आ जाएगा वृत्तीय परिच्छेद की त्रिज्या बराबर, तो यहाँ पर 29 हमारे पास क्या आ जाएगा लघुत्तम आ जाएगा 29 लघुत्तम आएगा, 29 इंटू नौ माइनस पच्चीस करूंगा तो ये आ जाएगा हमारे पास 236। अब 236 को मैं लिख सकता हूं चार इंटू उनपचास, चार इंटू उनसाठ, ये आ जाएगा हमारे पास चार गुणा फिफ्टी नाइन बटे में हमारे पास कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ से आर का मान कितना आ जाएगा रूट आ जाएगा, आर का मान यहाँ पर आर स्क्वायर है तो आर का मान हो जाएगा रूट चार का वर्गमूल हो जाएगा दो और रूट के अंदर आ जाएगा हमारे पास फिफ्टी नाइन बटा ट्वेंटी नाइन। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा वृत्तीय परिच्छेद की त्रिज्या का मान दो रूट फिफ्टी नाइन बटा ट्वेंटी नाइन। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।